वेलकम दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने कैनरा बैंक में जो पैसे जमा करने की जो पर्ची होती है इस जमा पर्ची को कैसे भर सकते हैं तो दोस्तों इस जमापर्ची को भरने के लिए आपको कुछ नहीं करना है simple हम यहाँ उपर से start करेंगे तो सबसे पहले branch वाला जो column है यहाँ पर आपके bank की branch का जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर लिख देना है जैसे कि आपका bank जिस जगह है उस जगह का आपको यहाँ पर नाम लिख देना है तो मेरा जो bank है वो जाईपूर में है तो मैं आज जाईपूर लिख देता हूँ and date वाला जो column है यहाँ पर आप जिस भी दिन ये जमापर्ची बर रहे हैं उस दिन की दिनांक तारिक आपको यहाँ पर लिख देना है and account number वाला जो column है यहाँ पर आप जिस भी account में पैसे जमा करना चाते हैं उसके account number आपको यहाँ पर लिख देना है and name वाला जो column है यहाँ पर वो account जिसका भी है उसका नाम आपको यहाँ पर लिख दिना है और मोबाइल नमबर वाला जो कॉलम है यहाँ पर आपके जो भी मोबाइल नमबर है वो मोबाइल नमबर आपको यहाँ पर लिख दिना है और अमाउंट वाला जो कॉलम है यहाँ पर आप जितने पैसे जमा कर रहे हैं वो आपको यहाँ पर लिख देना है जैसा कि मैं आदस जार रुपे जमा कर रहा हूँ तो मैं आदस जार लिख देता हूँ and rupees in words वाला जो column है यहाँ पर आप जितने पैसे जमा कर रहे हैं, वो आपको यहाँ शब्दों में लिखना है, जैसा कि मैं या 10,000 रूपे जमा कर रहा हूँ, तो मैं 10,000 रूपे मात्र लिख देता हूँ, आप हिंदी या इंगलीश में किसे में भी लिख सकते हैं, उसके बाद दोस्तों आप य 2000, 1500, 200, 150, यहाँ पर numbers लिगे हैं, तो यहाँ पर किया आई कि आप जितने ही पैसे जमा करें हैं, उसमें कितने कितने रुपए के कितने note है, उसकी detail हम यहाँ बननी परती है, जैसे कि आप जितने ही पैसे जमा करें हैं, उसमें 2000 के कितने note है, 500 के कितने note है, 100 के कितने note है, 200 के क उसकी डीटेलम नहीं पर टेटी है यह इतनी खाश ज़रूरी नहीं होती इसलिए आपको चोड़ देना है यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं पर आहे और आप यहां पर देख सकते हैं टोटल वाला जो कॉलम है यहां पर आप टोटल जितने प expensive जम्मा कर रहे हैं वह आपको यहाँ पर लिख देना है, जैसे कि मैं आदस अजार रुपे जमा कराऊंट, मैं आदस अजार लिख देता हूँ, उसके बाद फिर से आप यहाँ उपर के साइड में देख सकते हैं, डेट वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आप जिस भी दिन ये जमा पर ची बर रहे हैं, उस दिन की दिनांग तारीक आपको यहाँ पर लिख देनी है, यहाँ पर आपका बैंक जिस जगह है, उस जगह का आपको यहाँ पर लिख देना है, फिर से अकाउंट नंबर वाला जो कॉलम है, यहाँ पर आप जिस भी अकाउंट में पैसे जमा करना चाते हैं, उसके अका वाला जो कॉलम है, यहां पर आप जितने ही पैसे जमा कर रहे हैं, वो आपको यहां शब्दों में लिखना है, जैसे कि मैं आद 10,000 रुपे जमा कर रहा हूं, तो मैं 10,000 रुपे मात्र लिख देता हूं, आप हिंदी या इंग्लीश में किसे में भी लिख सकते हैं, उसके बा दोस्तों आपका कैनरा बैंक में जो पैसे जमा करने की जिए पर्ची है, यह पूरी तरके से फिल अप हो चुकी है, बढ़ चुकी है, इसके बाद आपको इसमें कुछ भी नहीं बना है, जो कि एक दम आसान तरिका था, तो बस दोस्तों आज की वीडियो में बसे इतना ही, प्लीज वीडियो के लाइक एन चैनल को सब्सक्राइब दूरूर से कर दियेगा,